नमस्कार, today Bihar news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। Bihar में कोरोना के मरीजों में लगातार वृद्धि हो रही है। कोरोना के दो और मरीजों में लक्षण पोजेटिव पाए गए हैं। इसके बाद पूरे Bihar में आज हड़कंप मच गया है। आरएमआरआई के निदेशक डॉक्टर प्रदीप दास ने जानकारी दी है कि कल तक दो, जो दो मरीजों में केस सस्पेक्टेड था वो लक्षण आज पॉजिटिव पाया गया है। जांच रिपोर्ट आ गए हैं। रिपोर्ट के बाद पुष्टि हो गई है कि उसमें लक्षण पॉजिटिव थे। कल तक आंकड़ा सात का था और आज नौ का। अब तक एक मरीज की मौत भी हो चुकी है Bihar में और इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग चिंतित है, सरकार चिंतित है। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के जो दो कोरोना के नए मरीज आए हैं उनके उसके बारे में। तो सबसे पहला शख्स जो है वो मुंगेर के रहने वाला जो मरीज था, जो अब मृत हो चुका है, नहीं है। कोरोना के जो एक मरीज की मौत हुई है, उस मरीज से संसर्गित तीन लोग कोरोना के चपेट में हैं। जो आज जांच रिपोर्ट आया है उस रिपोर्ट में भी जिसकी पुष्टि हुई है उसमें एक मेडिकल का स्टाफ बताया जा रहा है, स्वास्थ्य विभाग का कर्मी बताया जा रहा है, जो उसके इलाज के लिए वहां पे डायलिसिस के लिए उसके पास रखा गया था, स्वास्थ्य विभाग के द्वारा तैनात किया गया था और वो भी अब कोरोना के चपेट में है। उसके दो रिश्तेदार भी कोरोना के चपेट में हैं, एक बच्चा है और एक महिला है। और दूसरा जो आज का जो नया केस था उस पर दूसरा केस सिवान से है। सिवान के जिस शख्स को कोरोना का लक्षण पॉजिटिव मिला है वो हाल ही में दुबई से लौटा था और दुबई से लौटने के बाद उसमें कोरोना के लक्षण पॉजिटिव पाए गए हैं। तो कहीं ना कहीं अब बहुत ही गंभीर सवाल हो गया है Bihar के लोगों के लिए कि अब Bihar में लगातार कोरोना के मरीजों की संख्या में वृद्धि हो रही है और स्वास्थ्य विभाग के जो कर्मी हैं वो भी अब इसके चपेट में हैं। तो नए दो केस आए हैं और Bihar में अब कुल सात नहीं नौ मरीजों की को में कोरोना के लक्षण पॉजिटिव पाए गए हैं। तो ये बेहद ही चिंता के विषय है। Bihar में 22 मार्च से लॉकडाउन था, इसके बाद पूरे देश में अब देशव्यापी लॉकडाउन चल रहा है और today Bihar news भी आपसे यही अपील कर रहा है कि आप लॉकडाउन में अपने घरों में रहें, वरना जिस तरह से कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, एक कहीं ना कहीं बहुत ही चिंता का सवाल है, चिंता का विषय है कि आगे क्या हो सकता है, कुछ नहीं कहा जा सकता है। जिस तरह से इटली, चीन वगैरह देशों में हालात हैं, वैसा हालात भारत का ना हो, इसलिए आप अपने घरों में रहें। पूरे देश में देशव्यापी लॉकडाउन चल रहा है। Bihar में लगातार मरीजों की संख्या में वृद्धि हो रही है। उस Bihar में जिस Bihar में लगातार कई दिनों तक जब अन्य राज्यों के नए नए केस आते थे और सुर्खियों में रहता था मीडिया में, तब तक Bihar का कोई भी मामला मीडिया में नहीं पहुंचा था। सरकार भी उस तरह से गंभीर नहीं थी कि Bihar में इस तरह के लक्षण मिलेंगे, लेकिन अब सरकार इसे गंभीरता से ले रही है। पूरे Bihar में लॉकडाउन है और सरकार लोगों से घरों में रहने के लिए अपील कर रही है। फिलहाल देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए today Bihar news को।